आज मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ और आप भी समझी गए वाँगे कि आखिर मैं एक्साइटेड क्यों हूँ आज दो साल बाद ममी आई है हम लोगों के हाँ और इसलिए हम लोग बहुत एक्साइटेड थे बहुत ही खुश हुए ममी को देखके बच्चे भी बहुत खुश हुए फिर मम्मी के साथ हम लोग घुमने के लिए नीचे गए Actually मम्मी दो दिन के लिए ही आई थी तो फिर हम लोगों ने थोड़ा सा ही घुमा फिरा पहले पार्क गए क्योंकि सुबर मौरनिंग की धूप लेने के लिए हम पार्क की जाते हैं तो मम्मी को भी ले गए पार्क में और मम्मी थोड़ा सा अपना वाकिन की और उसके बाद से थोड़े इदर उदर की बाते की हमने फिर घुम फिर के हम लोग वापस भी आए थोड़ी दिर बैठने के बाद हुआ है करीब दो साल वाद मम्मी जब यहाँ पर आई तो हम लोगों के खुशी का ठीकाना नहीं था मम्मी भी बहुत खुश थी और जब मम्मी आई थी तब यह पार्क बना नहीं था तो हमने कहा चलो थोड़ा मम्मी को गुमा देते हैं फिर कब मौका मिले ना मिले कोरोना के वज़ा से तो दो साल सबका ही बरबाद चला गया लेकिन अब मौका है तो चलो दिखा देते हैं घुमा देते हैं और अच्छी धूप आने के वज़ा से मौर्निंग में सब ही यहीं आते हैं धूप लेने के लिए थोड़ा टहलना हो जाता है कर दोड़ाई जाता है झाल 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 मामी कैसा लग रहा है कैसा लग रहा है पार्क में कैसा लग रहा है दूप है हावा है दूप है हावा है पार्क में पूर ज्यादा लग रही है अब ममी किसी को कॉल कर रही है झाल इन्हीं दो तीन दिनों में ममी भावी के यहां गई फिर उन्होंने भी गुपाया जहां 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 जान पहचान है वहां लेके गई अपने लोग हैं फिर उन्होंने वोमन्स डे सेलिबरेशन भी किया और उसके बास से फिर ममी वापस आई फिर हम भी थोड़ा वो जहां गुमा सके वहां पे गुमाने ले गए गए झाल